अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चॉकलेट केक बनाने की रेसिपी। बहुत आसान तरीके से बनाएंगे और इसे ना हम binaovenkchocholatecake बनाएंगे और हल्का सा ना हम इसमें क्या करेंगे कि आइसिंग वगैरह भी करेंगे ताकि ना इसका लुक बहुत मज़े का आए, बहुत अट्रैक्टिव लगेगी। तो बहुत ही मज़े का ही केक बनकर तैयार होता है। मॉइस्ट है, जूसी है, सॉफ्ट है, तो बहुत ही मज़े की इंग्रेडिएंट भी है, मतलब कि घर में ही कुछ रखे हुए इंग्रेडिएंट्स हैं, हम इसे बनाकर तैयार करेंगे और बहुत ही मज़े का हमारा सॉफ्ट सा और मॉइस्ट सा केक बनकर तैयार होगा। रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलो स्टार्ट करें। यहाँ पर सबसे पहले कढ़ाई को प्री हीट करेंगे तो कढ़ाई में दो कप जितना आप यहाँ पर नमक ऐड कर लीजिए। नमक को अच्छी तरीके से फैला लीजिए। गैस का फ्लेम मैंने ऑन कर दिया है। मीडियम हाई फ्लेम पे हमें कढ़ाई को प्री हीट करना है, ठीक है। इसके ऊपर एक स्टैंड रख दीजिए इस तरीके का, अगर आपके पास ना हो तो कटोरी रख सकते हैं। इसे कवर करके रख दीजिए जब तक कि केक का बैटर हम बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक बोल ले लीजिए, बोल में ऐड कीजिए तीन अंडे। तो अंडे जो हैं वो रूम टेम्परेचर टेम्परेचर पे होने चाहिए, मतलब कि ज़्यादा ठंडे एग नहीं इस्तेमाल करने हैं, ठीक है। अच्छी तरीके से आपने इसे विस्क करना है, बीटर हो तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरीके से इसे विस्क कीजिए ताकि ना मतलब कि हमें बीटर ने हमने बीटर इस्तेमाल नहीं किया तो सारी जो चीज़ें अच्छी तरीके से फेंट लें, ठीक है। इसमें वन फोर्थ कप जितना ऑयल ऐड कीजिए। तो ये रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, आप कोई भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन उसमें फ्लेवर ना हो, ठीक है। वन टीस्पून यहाँ पर ऐड कर रही हूँ वनीला एसेंस। और कोई भी ना मेजरमेंट के लिए आप कप वगैरह सेट कर सकते हैं, मतलब कि कोई ग्लास या कोई कटोरा आपके घर में हो तो वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरीके से ऑयल को, वनीला एसेंस को अंडों के साथ अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। तो बस ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है, ये तीनों चीज़ें मिल गई हैं आपस में। तो एक छन्नी ले लीजिए, छन्नी में ऐड कीजिए हाफ़ कप जितना शुगर पाउडर। तो ये शुगर जो है, जो चीनी है, मैंने मिक्सी में चला ली थी तो ये इस तरीके की हो गई है। तो हाफ़ कप मतलब कि आधा कप इस्तेमाल करी है। इसे छान लेंगे और उसके बाद ना हम इसमें ऐड कर लेंगे एक कप जितना मैदा। तो कोई भी बड़ा सा ग्लास ले लीजिए या बड़ी सी कटोरी ले लीजिए, तो उससे एक कप मैदा, उसका आधा कप आपने लेना है पाउडर चीनी, उसका वन फोर्थ कप लेना है ऑयल, ठीक है। इसके बाद इसमें जितना मैंने ऑयल लिया था उसी कप से मैं यहाँ पर वन फोर्थ कप जितना कोको पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसे भी अच्छे तरीके से छान लेंगे। तो ये तमाम चीज़ें जो छन गई हैं इसमें ऐड कीजिए हाफ़ टी स्पून जितना बेकिंग सोडा और वन टीस्पून जितना बेकिंग पाउडर। ये चीज़ें जो हैं उसमें हवा ना लगे और जूनी पुराने ना इस्तेमाल करें। अच्छी तरीके से छान लें और जब ये सारा प्रोसेस हो जाए आपका तो इन तमाम चीज़ों को ना एक साथ मिक्स कर लीजिए और बहुत ही हल्के हाथों से आपने इसे क्या करना है, मिक्स करना है, ठीक है। बहुत हल्के हाथों से करेंगे, cut and fold method apply करेंगे और इसे मिक्स करेंगे, ठीक है।
देखिए इस तरीके से सारा ही केक आपने अच्छी तरीके से क्या करना है, केक का जो बैटर है अच्छी तरीके से तैयार कर लेना है। तो ये देखिए बिल्कुल मैंने इसे तैयार कर लिया है और ये ना बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है, ठीक है। इसमें ना अभी बहुत ज़्यादा थिकनेस है तो हमें इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो दूध जो है जिस कप से मैंने ऑयल लिया था उसी कप से मैंने दूध ले लिया है, मतलब कि वन फोर्थ कप मैंने दूध लिया है। इसे भी क्या कीजिए अच्छी तरीके से ना मिक्स करिए, इस तरीके से cut and fold method apply कीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए। तो सारा दूध आपने इसमें ऐड कर देना है। तो आपको मेजरमेंट मैंने बता दिया है किस तरीके से लेना है, बिल्कुल इसी तरीके से बनाइएगा। तो ये हमारा बैटर बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसे साइड पर रखेंगे। एक ना मोल्ड ले लीजिए जिसमें भी आपने केक को बनाना हो, कोई स्टील का टिफ़िन बॉक्स वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और सारा जो है उसे ग्रीस कर लीजिए अच्छी तरीके से ऑयल से और सारा बैटर आपने इसमें ऐड कर देना है। आप चाहे तो यहाँ पर बटर पेपर लगा सकते हैं, मैंने डायरेक्टली ही इसे कुक करूँगी, ठीक है। इसे टैप कर लीजिए ताकि इसमें जो बबल्स हैं वो रिमूव हो जाएँ, ठीक है। और यहाँ पर तब तक कि हमारी कढ़ाई जो है अच्छे से प्री हीट हो चुकी है, अच्छे से हीट आ रही है। तो आप क्या कीजिए, केक का मोल्ड है इसके ऊपर रख दीजिए और इसे कवर कर दीजिए। और कवर करके ना इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पे कुक करना है। और उसके बाद पाँच मिनट के बाद फ्लेम को क्या करना है, अपने मीडियम लो कर देना है और इसे thirty to thirty five minute के लिए बेक करना है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए केक हमारा अच्छे तरीके से बेक हो गया है। आप यहाँ पर मार्क देख रहे हैं ना ऊपर, ये बहुत ज़्यादा राइस हो गया था, तो जो मैंने लिड से कवर किया था ना कढ़ाई को, वो उसके ऊपर टच हो रही थी, उसकी वजह से मार्क्स आ गए। हमारा केक जो है मैंने नाइफ़ की हेल्प से चेक कर लिया है, अच्छी तरीके से बेक हो चुका है। इसे निकाल लेंगे। और अभी ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो एजेस मैं इसकी छुड़ा रही हूँ, गर्म में मैं इसे छुड़ा रही हूँ। आप ना इसे क्या कीजिए, ठंडा हो जाए उसके बाद ही निकालिएगा, ठीक है। डीमोल्ड कीजिएगा ठंडा होने के बाद। अब इसके ऊपर एक प्लेट रख दीजिए और इसे इस तरीके से फ्लिप कर लीजिए, बस हल्का सा टैप कर लीजिए। ये मैंने टैप कर लिया और इसका देखिए कितने अच्छे से ये डीमोल्ड हो गया है। और ये हमारा जो केक है बहुत आसानी से निकल आया है, साइड साइडों से बहुत ही मज़े का बना है। ये देखिए कितना सॉफ्ट लग रहा है, ये बहुत ही मॉइस्ट और सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। सेम मेथड से बनाइएगा, मतलब कि जिस तरीके का मेजरमेंट मैंने आपको दिया है सेम वही तरीका अप्लाई कीजिएगा तो बहुत ही मज़े का आपका स्पंजी सा केक बनकर तैयार होगा। ये देखिए कितना सॉफ्ट है। बस इसे क्या करेंगे, हल्का सा ठंडा कर लेंगे। मैं इसे ना कट करूँगी तीन लेयर में, क्योंकि हमने थोड़ी सी आइसिंग करनी है, मतलब कि थोड़ा बहुत हमें इसे डेकोरेट करना है। तो आप अपने मतलब चॉइस के अकॉर्डिंग कैसे भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं। मैं हल्का फुल्का बताऊँगी, ठीक है। इसका ऊपर का जो एक लेयर है मैंने निकाल दिया है, मतलब कि इसे लेवल कर लिया है। उसका क्या करेंगे ना, हम क्रम बनाकर तैयार करेंगे। और इसकी केक की ना मैं तीन लेयर निकालूंगी इस तरीके से। और क्या कीजिएगा ना कि ऊपर से हल्का सा प्रेस कीजिएगा, मतलब दबाइएगा और साइडों से नाइफ़ से ना इसे कट कीजिएगा, ठीक है। तो दबाएंगे ना तो केक जो है टूटने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि केक हमारा बहुत सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है तो टूटने के चांसेस रहते हैं। तो आपने हल्का सा देखिए इस तरीके से नाइफ़ में चला रही हूँ और दूसरी तरफ से ना मैंने इसे बहुत अच्छे तरीके से प्रेस किया है, ठीक है। इस तरीके से हमें करना है। बस ये हमारा जो है तीन लेयर निकल के आ चुकी है इस तरीके से, देखिए।
ये हमारी तीन लेयर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। केक अभी भी गर्म है तो अभी मैं इसे थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी जब तक हम इसकी आइसिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। ठीक है, देखते हैं हमें इसकी डेकोरेशन कैसे करनी है। तो इसे साइड पर रख दीजिए। यहाँ पर एक पैन ले लीजिए, पैन में ऐड कर लीजिए दूध। दूध यहाँ पर एक गिलास का इस्तेमाल कर रही हूँ, मतलब कि 250 ml दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। और उसमें ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ कप जितना मिल्क पाउडर, दो टेबल स्पून कोको पाउडर और वन टीस्पून जितना यहाँ पर वनीला एसेंस। और यहाँ पर पाउडर शक्कर का इस्तेमाल कर रही हूँ जो कि हाफ़ कप जितनी है। अच्छी तरीके से ना इसे मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद मतलब अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए ताकि इसमें लम्प वगैरह ना बने। उसके बाद ही आपने इसे गैस पर चढ़ाना है, ठीक है। पहले से इसे गैस पर नहीं चढ़ाना है। और आप क्या कीजिए, दो टेबल स्पून जितना ना कॉर्नफ्लावर ले लीजिए और दूध डाल लीजिए उसमें और दूध से ना अच्छी तरीके से घोल लीजिए इसे। और ये घुल जाए तो अपने जो ये मिक्सचर बनाया है ना इसमें ऐड कर लीजिए सारा ही और अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए इन तमाम चीज़ों को। जब ये मिक्स हो जाए तो इसे गैस पर चढ़ा दीजिए और ना क्या कीजिए, मीडियम लो फ्लेम पे आपने इसे लगातार इस तरीके से विस्कर चलाते हुए आपने क्या करना है, इसे कुक करना है, ठीक है। छोड़ना नहीं है, अगर छोड़ देंगे तो इसमें गांठें बन जाएंगी, ठीक है। तो ये देखिए इस कंडीशन में है तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ बटर करीब एक टेबल स्पून जितना। इसे मेल्ट होने तक हम इसे कुक कर लेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की होनी चाहिए। बस ये हमारा जो है आइसिंग के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये एक तरह से चॉकलेट गनाश है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। ये हो गया है। आप चाहे तो इसे रनी भी रख सकते हैं, डायरेक्टली पोर कर सकते हैं केक पर। मैं थोड़ा सा थिक रख रही हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए तीन टेबल स्पून जितना शक्कर हम क्या करेंगे, घोल लेंगे, शुगर सिरप बना लेंगे। केक को हमें मॉइस्ट रखना है इसीलिए इसे भी अच्छी तरीके से घोल कर साइड पर रख लीजिए। एक प्लेट लीजिए ले लीजिए और केक की एक लेयर ले लीजिए। तो ऊपर वाली जो टॉप वाली साइड थी मैंने लेयर वो ले ली है। और हल्का सा ना हम क्या करेंगे, इसे ना शुगर सिरप से सोक कर लेंगे। तो इससे ना क्या होगा, हमारा जो केक है बहुत ही जूसी बनेगा, मॉइस्ट बनेगा। देखिए कितने अच्छे से सोक कर रहा है, ये बहुत ही जूसी है। और जो हमने बनाई थी ना आइसिंग के लिए, थोड़ा सा मैंने वो जो गनाश बनाया था वो मैंने पाइपिंग बैग में डाल दिया है, इस तरीके से लगा दिया है। आप चाहे तो डायरेक्टली चम्मच से भी इसे लगा सकते हैं, ठीक है। अच्छी तरीके से चारों तरफ फैला लीजिए इसे। तो ये बहुत ही मज़े की ना ये जो गनाश है बहुत ही मज़े का बनकर तैयार होता है। और इसके ऊपर अपनी दूसरी लेयर रख लीजिए, फिर से शुगर सिरप इसके ऊपर डाल दीजिए। तो इससे हमारा जो केक है मॉइस्ट बनता है। अच्छे तरीके से डालिए, फिर से अपना जो आइसिंग के लिए हमने बनाया है वो डाल लीजिए। तो आप यहाँ पर विप्पिंग क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने घर में बनाई है इसे और ये बहुत ही मज़े की बनकर तैयार हो जाती है। टेस्ट में भी औसम है, सेम तरीके से बनाकर ज़रूर देखिएगा। तो ये मैंने फिर से डाल दी है और इसे भी अच्छी तरीके से फैला लेंगे चारों तरफ से। बस ये रेडी हो चुकी है। अब इसके ऊपर क्या करेंगे हम अपने केक की तीसरी लेयर, मतलब कि जो लास्ट वाली लेयर है नीचे की जो रहती है वो रखेंगे। तो उससे पहले यहाँ पर मैं थोड़ा सा यहाँ पर चॉकलेट सिरप था मेरे पास तो वो मैं डाल रही हूँ। आप नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा, मैंने ऐसे ही डाल दिया है, रखा हुआ था तो मैंने डाल दिया, ठीक है। अच्छी तरीके से फिर से हल्का सा मॉइस्ट करेंगे, मतलब कि शुगर सिरप लगाएंगे टॉप वाली साइड पर। और इसके ऊपर ना मैं ये चॉकलेट सिरप डाल रही हूँ। आपके पास हो तो डालिएगा, वरना आप स्किप कीजिएगा। ये रखा हुआ था तो मैंने ऐड कर लिया है।
बस ये मैंने डाल के ना क्या करना है कि जो हमने बनाया था आ, क्या बोलते हैं कोको पाउडर मिल्क पाउडर सब डाल के ना ये बनाई थी वो हम इसमें ऊपर डाल देंगे और केक के ना चारों तरफ इसे अप्लाई करेंगे, मतलब कि चारों तरफ इसे कोट कर लेंगे। आप चाहें तो पतला सा गनाश बना के ना इसके कूलिंग रैक पर रख के केक को सारा गनाश इसके ऊपर पोर कर सकते हैं, वैसे भी बहुत ही मज़े का बनता है। ठीक है, ये देखिए सारा मैंने केक पर लगा दिया है चारों तरफ। और जो हमने क्रम बनाया था टॉप वाली साइड निकाल के लेवल किया था, वो क्रम आपने क्या करनी है साइडों पर लगा लेनी है। बस ये हो गया। हल्का सा मैंने डेकोरेट किया है बस ऐसे ही, अगर आप ना चाहें तो ना भी करें, बहुत ही मज़े का है, पर डेकोरेट करेंगे ना तो बहुत बच्चों को भी बहुत मज़े का लगता है। तो आप सेम रेसिपी ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े की बनती है। ऊपर से मैं इसे हल्का सा शुगर सिरप डाल दूँगी, देखिए इस तरीके से। अगर आपके पास ना हो, फिर से कह रही हूँ ना हो तो मत डालिएगा, ऐसे ही ऊपर से क्या कीजिएगा हल्का फुल्का जो कैंडीज़ वगैरह आती है ना बच्चों की, वो डालकर आप इसे डेकोरेट कीजिए तो लुक वाइज बहुत ही मज़े का लगता है। तो मैं इसे इस तरीके से देखिए लेवल कर लूँगी, फैला लूँगी चारों तरफ से। तो बस ये हो गया। ये थोड़ी सी मेरे पास चॉकलेट बॉल्स थी, वो मैंने ऐड कर दिया है इसके ऊपर, ये मैंने डाल दिया है इस तरीके से। तो अलग अलग कलर में मेरे पास थी तो मैंने सारी ही डाल दी है। बस ये रेडी हो चुका है। तो बस रेडी हो चुका है हमारा चॉकलेट केक कट करके। तो मैंने आपको पहले ही दिखा दिया है कि हमें इसे कैसे कट करना है। तो बहुत ही मॉइस्ट और जूसी और सॉफ्ट सा केक बनकर रेडी हो चुका है। बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। डेकोरेशन भी हमने थोड़ी हल्की फुल्की लेकिन बहुत ही अट्रैक्टिव की है, बहुत ही मज़े का है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कीजिएगा। मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।